तो आज हम पूरे भारत के श्मक्ष अपनी वारता रखना चाहते हैं पिर हमने भर्सक कोशिश की कल की मीटिंग में पिर कोई ना कोई इस तरह का निर्नाय हो जाए जिससे हम जो सरकार से टकरा से बचें और कुस हमें मिले जिसकी हमें आशा थी हम आशा करके ही भरोसा करके ही पांस घंटे मीटिक में बैठे रहे हमने उनके समक्ष हर्याना की पोजीशन रखी भी हर्याना को आपने बिल्कुल कश्मीर की वैली बना दिया है आप हर्याना में हर गाउं में पुलिस भेज रहे हैं हर्याना के हर गाउं में वाटर कैनन भेजे हैं आपने हर कि किसान को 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 तं岬 किया जा रहा है अपका बीटा कर रहा उसे करने नहीं देंगे आपका भाई कर रहा हुआ यूख नकार और आपके पास्बूर्ड रद कर देंगे लगण पतारना अधिक से हई चिस तरह किए अधिक से दिखा है और देखे आप पंजाब हर्याना किसे भारत के दो राज नहीं ऐसे लगता है इंटरनेशनल बॉर्डर बन गए हैं तो हमें जो नजर आ हम भी जो दिवार बनाई गई है रोडस में मुझे बुता हम तो इसको देश के लिए वह को देश का पेट भरते हैं और इन्हों ने हमारे लिए जो है किलों की फसल है वह हमारे लिए उगा रखी है वह सामने हमने तो मंत्री महोदे से कहा आपने महाराश्टर में जुल्म किया आप मद्रपरदेश में 300 लोगों को डिटेन कर लिए आप ये बैंगलोर से आ रहे हैं थे ये हमारे लोग उनकी एक और थी आगुक उसको बालों से जैसे खीचा गया उसके सर पर चोट लगी हम फिर आपसे वारता करने पर हम चाहते से मिल बैठ के इस मसले का कोई ना कोई हल हो जाए पर हमें ना तो यह लगा हम मंत्री महोदे प्यूश गोल जी उपर कहें मैं बात करूंगा पर कुछ लगा नहीं उसके बाद कुछ हुआ देके वहां मीटिंग में बैठे बैठे हमारे ट्वीटर हैंडल करता उन्हें हम कुछ देना चाहते हैं तो वह दे दें लेकिन सरकार जो कुछ कह रही है वह सिर्व हमारे अंदोलन का टाइम पास करना चाहती है जो हमने देखा देखे सीधी सी बात बहुत आसान बात है MSP खरीद की गरंटी का कानून वो कह रहे हैं इस पे मंत्री महोदे कमेटी बना देते हैं हमने सीधी सी बात CACPA कैसा आदा रहा है जो किसान के फसल के दाम के रेट के बारे में शिपार्श करता वो सारी डिटेल्स ले लेता है वो 23 फसलों पे पिछले लंबे समय से भार सरक प्रकार करती आ रही है हर शे महिने बाद गेहू हो धान हो और चीज़े हूं के उपर हो MSP का अनौंस करते हैं कुछ-कुछ फसले तो खरी दी जाती है कुछ नहीं करें हमने का आपने कुछ नहीं करना इस जो 23 फसलों का आप कर रहे हैं पूरी कैलकुलिट करके उसके उपर लीगल शोर्टी कर दें भी आपकी मंडी में MSB से नीचे बिकेगी नहीं अब फिर बोले इस पर कमेटी बनाए हमने बोला इस पर तरक दीजिए इस पर कमेटी बनाने की जुरूरत है ही नहीं है तो इससे वो बिल्कुल उसका जवाब उनके पास नहीं था आप कमेटी बनाके हमारे मुद्दे को डिलेट करना चाहते हैं हमने ये भी बहला मानजोग परधान मंत्री जब 2012 में कंजूमर आफेर कमेटी के चेर परसंद थे तो उन्होंने कहा था MSB करेंटी कानून देंगे उनकी इस पार से हैं और 2018 में ततकालिन खेती बाड़ी मंत्री सच्चिव की चि किसानों ने झब केस डाला था तो उन्नों दोनों फक्षों को सुनकर सरकार का पक्सी सुना जो पीयर लडने हुआ तालने वालते उसका फक्सी शुना निरने किया भी MSP से नीचे किसान की फसल खृइदी नहीं जाएगा हमने तीने तर्क उनके सामने रख दिए पर मन्तरी महोदे काकेले हमारे से और दूसरा हमने कहा आपने दो साल पहले चिठी लिखिये में उसमें बोला था मैस्पी खरीद की गरंडी का कानून बनाएंगे तो दो साल तो निकल गए समय तो आपके दिया 40-45 दिन पहले हमने अंदोलन का ऐलान किया तब कर लेते तो उनका अंदोलन को टालने का मुद्दा था जिससे हम निराश हुएं भी सरकार हमारे साथ बैठके मसले काल नहीं करना चाहती सी टू फिप्टी के उपर भी उनका कोई निर नहीं है कसान मजदूर के करज के बारे में मालूम करना पड़ेगा कितना है भाई ये बैंकों का काम है दस मिनिट का काम है भास सरकार चाहे डेटा पांच चार दिन में कलेक्ट करके दे सकती है कुन सी बड़ भी आता हम कहते चलो डेटा भी नहीं है आप नांस्मेंट कर दीजिए किसान मजदूर का कर्ज माप करेंगे कैसे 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 करना है यह आने वाले समय में पता चल जाएगा तो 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 मीटिंग चासी सारी वारता मीटिंग में हमने सब कुछ मां बोला है सब कुछ कहा है इस बज़ा से जब मीटिंग सिरे नहीं लगी तो हमें सब को मिलकर ये दस बजे का बॉडरों की उपर जाने का निरने लेना पड़ा हमारी और से बिलकुल पीसफुल कोई टक्राब नहीं करेंगे सरकार से सरकार गोली मारे लाठी बरसाए सहेंगे दिल पर ठीक है आशूगेस के करें वो कर रही सब कुछ हमारी और से उदर होज के जबान भी हमारे घर उसे हमारे भाई हैं पुलिस के जबान भी हमारे हैं इधर भी हमारे हैं ठीक है तो हम पूर पीसफुली पुरामन जंक से ये सब करेंगे जो हमारा निरने हैं दूसरा हम मीडिया से अपील करना जाएंगे भी मारे अ कॉंग्रस को नहीं कोई कॉंग्रस हमें सपोट नहीं करती हम कॉंग्रस को भी उतना दोशी मानते जितना भाजपा दोशी यह नीतियां तो कॉंग्रस लेके आई हैं हम कोई लेप्ट नहीं हैं हम जो सीपी आई सीपीम ने जो बंगाल में राज किया उन्हें बीसों गलतियां कि वहाँ सब पच्चमी मगाल में कौन सा इंकलाब आ गया हम किसी के पक्षबाले नहीं हैं हम किसान मजदूर की वाज उठाने वाले उनके आदमें तो बाकी हम फिर अपने लोगों से अपील करेंगे चाहे पंजाब और देश के गाएक हैं बुद्धी जी भी हैं एनराई भ एक सो चालिस करोड देशवासियों की मांग है उसमें से साथ करोड से अधिक किसान है इस देश में खेत मदूर अलग हैं तो सत्तर पच्चतर परसंट अबादी की मांग है सब मिलके करेंगे इस देश को हम आगे लेके जाना चाहते हैं अगर क्रिशी बच गई तो देश ब आज आंगा अपने बंदे जुरूर मीडियाना कॉप कौप सह जोक करन जाड़ी ओदे बच साधेबंदे मीडियाना टकराली गाल के नाउन साधे जड़ी बहुतियां साधे नौजमान साधे कसान मजदूर के ते भी पठकाहड चाना हुना अभि गुरू साब दी सारी उमर उन्हाने बड़ा बड़ा पदेश दिता जंगा लड़ियां किते भी हाउसला नी खोया किते भी पढ़काहट चिनिया है अखीर तक गाल बात शुंदी रहे खीर तक असी गाल सुन दे रहे असी तकराले पासे नहीं जाना चुंदे तो ठीका साड़ा महिम्या साड़ा फैंसल देखो ए मौके दियां गल्लान की मौके दियां परस्तितियां बंदियाने के हो जे मौके दे फैंसले लेने पेंदे ए मौके दे पता लगूगा